गोरखपुर में नगर निगम एक खास प्लान तैयार करने जा रहा है, जिसमें खास करके महिलाओं को खास सुविधा दी जाएगी। शहर में नगर निगम ने साफ सफाई से लेकर डोर टू डोर कूड़ा कलेक्शन के लिए कई काम किए हैं। हर दिन डोर टू डोर कूड़ा कलेक्शन के साथ शहर को साफ सुथरा भी रखा जा रहा है। लेकिन वहीं नगर निगम अब महिलाओं के लिए एक खास सुविधा करने जा रहा है। इस खास इंतजाम में बसों में पिंक टॉयलेट की सुविधा मुहैया कराई जाएगी। वहीं अप नगर आयुक्त मणिभूषण तिवारी बताते हैं कि इस बस में रेस्टोरेंट के साथ <clears throat> पिंक टॉयलेट रहेगा। इस टॉयलेट को सिर्फ महिलाएं और इस बस को सिर्फ महिलाएं ही इस्तेमाल करेंगी, इसमें और कोई नहीं जा सकता। इस बस का संचालन भी महिला करेगी। बस को सबसे पहले गोरखपुर के इंदिरा बाल विहार पर रखा जाएगा। उसके बाद फिर इस बस को इवेंट या प्रोग्राम के तौर पर किसी और भी जगह पर रखा जाएगा। बस को उन्हीं जगहों पर रखा जाएगा जहां महिलाओं का आना जाना ज़्यादा होता है। खास करके इस बस को महिलाएं ही इस्तेमाल करेंगी। इस बस को इंदिरा बाल विहार पर लगने के बाद शहर के और भी कई जगहों पर इस्टेब्लिश कर दिया जाएगा। बस में सिर्फ महिलाओं की एंट्री होगी। खास तरीके से बस को डिज़ाइन किया जाएगा और पूरी तरह से बस पिंक होगी। बस के आगे हिस्से में जहां रेस्टोरेंट रहेगा, वहीं पिछले हिस्से में बाथरूम भी बनाया जाएगा और पिंक बस में सिर्फ महिलाओं का ही जाना होगा।